नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel general study group में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे हम बिहार विद्यालय बिहार विद्यालय यानी बिहार बीएड का जो एग्जाम हुआ है दो हज़ार बीस आज के रोज, उसके सब्जेक्ट देखेंगे दोस्तों। विद्यालय में शिक्षण तथा ज्ञान का परिवेश यानी teaching learning environment in school से जो क्वेश्चन पूछा गया था आपको आज के एग्जाम में, उस क्वेश्चन को देखेंगे और आंसर सहित देखेंगे दोस्तों, यानी सभी क्वेश्चन का आंसर सहित देखेंगे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना टाइम गवाए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो आया था विद्यालय एवं शिक्षण तथा ज्ञान का परिवेश से, एक सेमेस्टर डैश महीने का अवधि का होता है, यानी एक सेमेस्टर जो होता है वो कितने महीने का अवधि का होता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और भी सब्जेक्ट का जितने भी क्वेश्चन हैं हम एक वीडियो इससे पहले बना चुके हैं, आप लोग जाके देख सकते हैं, उन सभी क्वेश्चन का आंसर उसमें बताया गया है दोस्तों। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है आज के एग्जाम में, नेक्स्ट क्वेश्चन है सकारात्मक अधिगम सीखने का परिवेश तत्व कौन सा है, कौन नहीं है। यानी सकारात्मक अधिगम जो है परिवेश तत्व नहीं है कौन सा, ये बताना है आपको। चार ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्तानवे का क्या हो जाएगा दोस्तों, बलपूर्वक नियंत्रण, यानी राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया राइट आंसर, बल बलपूर्वक नियंत्रण। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो आज के एग्जाम में आया था आया है। विद्यालय में एन सी सी किसके अंतर्गत आती है? विद्यालय में जो एन सी सी आती है वो किसके अंतर्गत आती है, ये दोस्तों बताना है। ये आज के एग्जाम का क्वेश्चन है दोस्तों, बताइए क्या हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सेवा क्रिया, यानी राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी सेवा क्रिया। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा आया था आज के एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था इनमें से कौन साहित्यिक क्रिया नहीं है, यानी इनमें से जो है कौन साहित्यिक क्रिया नहीं है ये बताना है आपको। तो बताइए निन्यानवे का क्या हो जाएगा, निन्यानवे का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B N S S, यानी एन एस एस। इनमें से कौन साहित्यिक क्रिया नहीं है, एन एस एस। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था आज के एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था यदि कक्षा में विद्यार्थी शोरगुल करे तो उन्हें क्या करना चाहिए दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी क्रियाओं में संलग्न करना चाहिए। क्या करना चाहिए, क्रियाओं में संलग्न करना चाहिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था समाज में घटते नैतिक मानकों का मूल कारण क्या है, यानी समाज में जो घटते नैतिक मूल कारण है उसका मूल कारण क्या है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों एक सौ एक का, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी शिक्षा नीति का विफलता। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन इनमें से कौन तीन बार थ्री आर एस का भाग नहीं है, इसका राइट आंसर बताना है दोस्तों, क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी बोलना। बोलना क्या है, थ्री आर एस का भाग नहीं है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था इनमें कौन मूक बधिर की शिक्षा से संबंधित है, यानी मूक बधिर की शिक्षा से संबंधित कौन है इनमें। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी सभी ए बी सी दोनों, यानी ब्रेल, संकेत भाषा और ब्रेलर तीनों क्या है, मूक बधिर की शिक्षा से संबंधित है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर डी क्या होगा, राइट होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था। जो विद्यार्थी मूक बधिर, नेत्रहीन या कुछ योग्यता से कमतर होते हैं उनके लिए कौन सा नया शब्द दिया गया है? तो बताइए आप लोग राइट आंसर इसका एक सौ चार का एक सौ चार का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों दिव्यांग, यानी ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, राइट होगा। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कक्षा में एक अच्छे अध्यापक द्वारा क्या पालन कर, करना चाहिए? यानी एक कक्षा में एक अच्छे अध्यापक द्वारा जो उसका पालन होगा क्या करना चाहिए दोस्तों, ये बताइए। ये क्वेश्चन पूछा गया है, क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ए में है तेज सीखने वालों को पढ़ाना, बी में है मध्यगति से सीखने वालों को पढ़ाना, धीमे गति से सीखने वालों को पढ़ाना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी सभी गति सभी ए बी सी तीनों को एक साथ पढ़ाना, यानी राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था आज के एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा, उच्चतर माध्यमिक शिक्षा की अवधि कितनी है? यानी उच्चतर माध्यमिक शिक्षा की अवधि जो है वो कितनी होती है दोस्तों? तो क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दो वर्ष। क्या होगा, दो वर्ष। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था। एक एक विद्यालय में निम्न में कौन वांछित नहीं है? यानी एक विद्यालय में निम्न में कौन सा वांछित नहीं होगा दोस्तों, इसका राइट आंसर बताइए। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी वे, वे दैहिक दंड। क्या होगा, दैहिक दंड। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था। विद्यालय में बढ़ती अनुशासनहीनता के लिए एक उत्तरदायी कारण क्या है? यानी विद्यालय में जो बढ़ता है अनुशासनहीनता उसके लिए एक उत्तर उत्तरदायी कारण क्या होगा दोस्तों, बताइए इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शिक्षकों द्वारा नेतृत्व प्रदान करने में कमी, यानी राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यालय विद्यालयीय विद्यार्थियों में अधिगम सीखने के लिए निम्न में से कौन सर्वाधिक प्रभावी है? क्या होगा इसका राइट आंसर दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा निर्देशक निर्देशित क्रियाएं। क्या होगा, निर्देशित क्रियाएं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्न में से कौन विद्यालय की पाठ्यगामी क्रियाओं का भाग नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, एक सौ दस का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कक्षा व्याख्यान, यानी ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, राइट होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, एक विद्यालय में एक विद्यालय हेतु सबसे बड़ी समस्या कौन सी है? यानी विद्यालय हेतु जो है सबसे बड़ी समस्या क्या है दोस्तों, ये बताना है, ये पूछा गया है। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा अच्छे अध्यापकों की कमी, यानी ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, राइट होगा। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था आज के एग्जाम में। अधिगम सीखने हेतु विद्यार्थी का सबसे बड़ा गुण क्या है? यानी अधिगम जो सीखेगा विद्यार्थी उसके लिए सबसे बड़ा गुण क्या है दोस्तों? एक सौ बारह का आंसर क्या हो जाएगा, इसका एक सौ बारह का हो जाएगा right answer option number D, यानी सीखने हेतु जिज्ञासा चाहिए उसके पास, तब अधिगम को सीख पाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। कौन सा एक अच्छे विद्यालय का गुण नहीं है? यानी एक अच्छे विद्यालय का गुण नहीं है कौन सा? तो इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों क्या हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ तेरह का अच्छी विकसित प्रयोगशाला। क्या हो जाएगा? अच्छी विकसित प्रयोगशालाएं। तो राइट आंसर क्या हो गया? Option number D. चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया था आज के एग्जाम में, निम्नलिखित में से कौन विद्यालय की भौतिक संरचना का उदाहरण नहीं है? क्या होगा इसका राइट आंसर दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा लाइब्रेरियन। क्या होगा? लाइब्रेरियन। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था। जिस शिक्षण संस्था में अध्ययन हेतु उम्र का कोई बंधन नहीं होता उसे डैश कहते हैं। यानी जिस शिक्षण संस्थान में जो है अध्ययन हेतु उम्र का कोई बंधन यानी उम्र सीमा नहीं होता वह उसको क्या कहते हैं दोस्तों? इसका राइट आंसर बताइए, पूछा गया क्वेश्चन है, तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी खुली शिक्षा का संस्था, खुली शिक्षा की संस्था, यानी ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। दोस्तों आप लोग भी कमेंट करके प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर मेरे उत्तर देने से पहले आप लोग बताइए और साथ ही अपना स्कोरिंग भी लास्ट में बताइए कितना आ रहा है आपका, तो इससे आपको खुद का स्कोर, खुद का रिजल्ट पता चल पाएगा दोस्तों। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था आज के एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों कि किस कक्षा स्तर के लिए प्राथमिक विद्यालय शब्द का उपयोग किया जाता है? यानी ऐसा कौन सा स्तर है जिसके लिए प्राथमिक विद्यालय शब्द का उपयोग किया जाता है दोस्तों? क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा एक से पाँच, यानी कक्षा एक से पाँच तक। यानी राइट आंसर क्या हो गया? Option number C. चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था। विद्यार्थियों को कौन संप्रत्यय पढ़ाना का सबसे अच्छा तरीका डैश की तरफ बढ़ बढ़ना है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? एक सौ सत्रह का एक सौ सत्रह का हो जाएगा दोस्तों ज्ञात से अज्ञात, यानी ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? राइट होगा। दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और इसी तरह के लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल General Study Group को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आपको इस चैनल के माध्यम से जनरल कंपटीशन की तैयारी और प्रैक्टिस सेट दिया जाता है दोस्तों। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में माध्यमिक शिक्षा की अवधि डैश वर्ष है, यानी माध्यमिक शिक्षा जो है भारत में उसका अवधि क्या कितना वर्ष है ये बताना है आपको। तो राइट आंसर किसका क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा छः वर्ष। कितना होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी छः वर्ष। कितना? छः वर्ष। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। विद्यालय में विद्यार्थी अनुशासनहीनता का सर्वाधिक प्रबल कारण क्या है? यानी विद्यालय में विद्यार्थी अनुशासनहीनता का सर्वाधिक प्रबल कारण क्या होगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ उन्नीस का शिक्षकों की अनुपस्थिति। क्या होगा दोस्तों? शिक्षकों की अनुपस्थिति, यानी ऑप्शन नंबर ए क्या होगा? राइट होगा। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है आज, एक एक शिक्षक के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? यानी एक शिक्षक के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर बताइए आप लोग क्या हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अच्छा स्वास्थ्य, यानी अच्छा स्वास्थ्य ही क्या है शिक्षक के लिए सबसे महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों वीडियो देखने के लिए thanks, और साथ ही कहना चाहेंगे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks.